अगर ये मोबाइल जो है सैमसंग ने बनाया है तो उसके सारे मोबाइल जो हैं एक तरह के होंगे और ये सैमसंग की क्रिएशन का सबूत हैं।
जी। जी। जी।
अगर ये तमाम इंसान जो हैं खुदा ने बनाए होते तो वो या तो गुड होते या बैड होते।
जी।
तमाम इंसानों के अंदर गुड और बैड का मुतनव्वे होना इस बात का सबूत है कि इनका कोई क्रिएटर नहीं है।
जी।
वाजिदी साहब,
तो नोट और एस ट्वेंटी वन दोनों एक ही हैं?
क्या
जो नोट टेन और एस ट्वेंटी वन दोनों एक ही हैं?
वो क्या होता है?
सैमसंग के दोनों फ़ोन है ना?
नहीं, उनकी परफॉर्मेंस हर मॉडल की एक जैसी है ना।
<laughs> यदि यदि अब परफॉर्मेंस की बात हो रही है, परफॉर्मेंस भी अलग है।
होमो सेपियंस अगर तमाम अगर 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 अगर
नोट टेन की परफॉर्मेंस अलग है और एस ट्वेंटी टू की परफॉर्मेंस अलग है।
वाजिदी साहब,
आ, आपने मेरी बात, आप मेरी दलील दे रहे हैं, ये तो ये तो आपने अपने गोल अपने गोल में स्कोर कर दिया।
अब मुझे अब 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 आप मुझे अब आप मुझे अब अब आप मुझे मुझे यार खुदा का खौफ करें। आप इक्कीसवीं मैं मैं इस
खुदा तो आपके नजदीक मौजूद नहीं, किस खुदा का खौफ करूं?
तो जो एक चिंपैंजी की मादा है वो कैसे तख्लीक हुई?
I don't know, चूंकि चिंपैंजी के ऊपर ईमान लाना मेरे मेरे वर्ल्ड व्यू का हिस्सा नहीं है। मैं कहता हूं ये आपका साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट है, ये आपका आर्ग्यूमेंट साइंटिफिक है।
क्या
ये जो आपने चिंपैंजी विम्पैंजी की मिसाल दी, आपका आर्ग्यूमेंट साइंटिफिक है।
मैं आपका सवाल नहीं समझा।
आपने जो अभी कहा ना कि उसका जो आदम का और हव्वा का जो भी आपने कहा कि अंदरूनी साख्त है और उसी तरीके से चिंपैंजी की अंदरूनी साख्त है, ये साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट है, ये साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट है।
नहीं है, नहीं है सेम, नहीं सेम नहीं है। नहीं, मैं मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ये सेम same नहीं है।
I am asking you, मैं मैं पूछ रहा हूं आपका साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट है, साइंटिफिक है, साइंटिफिक है।
ये सिंप ये सिंपल आर्ग्यूमेंट है, ये सिंपल आर्ग्यूमेंट है आपको समझाने के लिए।
आप क्यों नहीं, आप क्यों डर रहे हैं साइंस का नाम लेते हुए? वो तो आपकी मालिक और खालिक है। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि ये साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट है, यस और नो?
जी जी जी।
यस, ठीक है। क्या आप समझते हैं कि साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट खुदा को प्रूव या डिसप्रूव कर सकता है?
साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट खुदा को प्रूव या डिसअप्रूव नहीं कर सकता है।
आप इस बात को तस्लीम कर रहे हैं, आप उस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि साइंस को हम खुदा को डिस्प्रूव करने के लिए नहीं इस्तेमाल कर सकते, तस्लीम कर रहे हैं ना?
और उसकी पसली से हव्वा पैदा हुई। मैं इस बात को तस्लीम कर रहा हूं, लेकिन साथ ही साथ मैं हम लोग हमारी पोजीशन जो है, हमारी जो पोजीशन नहीं, हम हम हमारी जो
फिर साइंस को भी इस्तेमाल कर रहे हैं। That's that's very interesting. आपने कहा कभी अगर हमारे पास सबूत आया, वो सबूत कैसा होगा?
कंसिडर करेगा। हाँ,
साइंटिस्ट साइंटिफिक होगा ना?
एग्जैक्टली।
साइंस से तो आप प्रूव कर ही नहीं सकते, चूंकि ये मजहब की फील्ड नहीं है, ये साइंस की फील्ड है।
हम्म तख्लीक हम्म
ये आप बताएंगे, ये आप बताएंगे। हमारी फील्ड क्या है कि हिदायत किसके ऊपर डिपेंड करती है? हिदायत आदम के वजूद के तस्लीम करने पर डिपेंड करती है। मजहब बताएगा कि आदम मौजूद थे या नहीं थे, एंड that's it.
कि मुझे समझा दें कि टाइम और स्पेस की क्रिएशन से पहले खुदा जो था वो किस टाइम और स्पेस में एग्जिस्ट करता था, क्योंकि टाइम और स्पेस के बगैर कोई चीज एग्जिस्ट कर नहीं सकती।
जी, वो कहां था? अच्छा, आप आप अपने सवाल में जो फैलेसी है वो समझ पा रहे हैं?
नहीं नहीं सर, मुझे यही समझाइए आप।
आप ये कह रहे हैं कि टाइम से पहले खुदा किस टाइम में था?
नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि खुदा जो था वो इस टाइम स्पेस फैब्रिक से पहले किस ज़मानो मकान में था, किस
किस टाइम में था? टाइम से पहले किस टाइम में था?
चूंकि आपने क्रिएटर को अपने जैसा समझा कि जैसे आप टाइम और स्पेस की फैब्रिक में है तो क्रिएटर भी किसी ना किसी टाइम स्पेस की फैब्रिक में होगा। यही फॉल्स इक्विवेलेंस है। इसी को अरबी में क़ियासुल गाइब अल शाहिद कहा जाता है।
सर इसलिए इसलिए मुझे ये कैसे ठीक जिस तरह वाजिदी साहब कहेंगे कि क्रिएटर है और हम नहीं मान सकते, उसी तरह अगर डॉक्टर पीटर फैनविक ये कहेंगे कि कॉन्शियसनेस ब्रेन से बाहर एग्जिस्ट करती है।
तो ये और यही चीज़ बुनियादी तौर पर गलत है, आप नहीं मानेंगे, नहीं है।
वाजिदी साहब आगे चलते हैं।
आप, मैं आगे चलना चाह रहा हूं, आप मुझसे वो सवाल करें कि जिसके ऊपर हमारे मजहब का या हमारे हमारा जो तसव्वुर खुदा है वो खड़ा हुआ है, आप उसको चैलेंज करें ना।
हाँ। मैं ठीक है, मैं वही कर रहा हूँ।
आप उसको ना चैलेंज करके वो चीज़ें चैलेंज कर रहे हैं कि जो इरेलीवेंट है।
चलें लेट के नहीं, मैं इस सवाल को साइड पे रख देता हूँ ना, क्योंकि मुझे आगे जाने का शौक है।
नहीं, साइड पे क्यों, उसका जवाब दीजिए।
मुझे क्या कहते हैं बाकायदा
तो यानी जहां सवाल नहीं है तो उसको साइड पे चल भाई आगे।
नहीं नहीं,
ये मैं कह रहा हूं,
इसका मतलब यह है इसका मतलब यह है कि ईवल का जो क्रिएटर है वो गॉड है।
हमारा तो मुकद्दमा यही है, हम तो उसको खालिक शर भी मानते हैं, खालिक खैर भी मानते हैं, लेकिन कासिब sir ये यही यही बुनियादी गलती है।
So God is evil, so God is God is evil,
चूंकि अभी मैंने आपको एक मिसाल दी थी ना एग्जाम एग्जाम की, तो क्या मैं अब मैं आपके नज़दीक क्या मेरे या क्या मेरे जो स्टूडेंट्स हैं, होल्ड ऑन, क्या मेरे स्टूडेंट्स हक बजानिब होंगे कि वो ये कहें कि हमारे टीचर को कुछ नहीं पता, उसने तीन जो है गलत ऑप्शंस दे दिए?
God is evil. हम्म तो मुझे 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 ये मुझे ये बताइए, मुझे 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 ये बताइएगा कि अल्लाह
तो खल्क शर बुरा नहीं है, कस्ब शर बुरा है।
हम्म
और इसीलिए मैंने आपसे पहले ही कह दिया था, इसीलिए इसीलिए मैंने आपसे इसीलिए मैंने आपसे कह दिया था कि आप ट्रूथ को कैसे जान पाएंगे।
इसको रिलीजियस सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स कहते हैं ना। हम्म
तो आपने ये नहीं कहा, हालांकि आपको मालूम है कि ट्रूथ जानने का आपके पास एक ही पैमाना है और वो है साइंस, आप उसको नहीं कहना चाहते थे, ठीक है।
हम्म
कॉमन सेंस आपकी जबान से निकल गया तो आप कॉमन सेंस पर रहें।
कि आप आ, क्या कहते हैं मजहबी एस्पेक्ट से अपनी बीवी को अपनी बहन तस्लीम करते हैं।
नहीं, आपने हमारे ऊपर इल्जाम लगा कि अरे यहां से निकली तो उससे कैसे इंटरकोर्स कर लिया।
अच्छा, अगर जेनेटिक, क्योंकि हम लोग सवाए फर्स्ट कजन्स के, हम लोग सवाए फर्स्ट कजन्स के, हम दुनिया की हर औरत से जो इख्तलात है उसको जायज़ समझते हैं।
हाँ जी,
कोशिश करें, सोचने की कोशिश करें।
exactly this is our argument कि हमें हर वो चीज जो खुदा करता है उसका मालूम होना जरूरी नहीं है।
हम्म
हमारा तो आर्ग्यूमेंट ही इस बात के ऊपर है कि हमारी नॉलेज लिमिटेड है, हमारी हिकमत लिमिटेड है और खुदा की नॉलेज अनलिमिटेड है, खुदा की हिकमत अनलिमिटेड है। तो जब उसकी नॉलेज हिकमत अनलिमिटेड है और हमारी नॉलेज लिमिटेड है तो हम उसकी अनलिमिटेड नॉलेज को अपने लिमिटेड नॉलेज में कैसे या लिमिटेड जहन में कैसे समा सकते हैं?
अच्छा,
एक साल आ गया था, यानी साल में वजूद में आ गया था जब कायनात बन रही थी, साल वजूद में आ गया था जब कायनात बन रही थी।
उसमें उसमें क्या क्या सर वो एक फ़र्जी हाइपोथेटिकल ईयर है। जी हाँ।
हाइपोथेटिकल है ना, ये भी हाइपोथेटिकल है, ये भी इस्तिआरा है, ये भी इस्तिआरा है।
अच्छा ये सही अच्छा ये सही मुस्लिम की जो हदीस है ये इस्तियारा है।
तो आपके यहां साइंस में, साइंस में जो इतनी रियलिस्टिक है उसमें इस्तिआरा अलाउड है, और जो चीजें कुरान और सुन्नत में है, आप ही तो कह रहे हैं, अभी तो आपने कहा कि हाइपोथेटिकल है।
सही मुस्लिम की जो हदीस है वो इस्तियारा है। साइंस में इस्तियारा अलाउड है क्या? वो वो मॉडल समझाने के लिए है।
मॉडल समझाने के लिए, ये भी समझाने के लिए, ये भी समझाने के लिए कोई जरूरी नहीं है, ये सिर्फ समझाने के लिए है।
हाँ अच्छा, ये वैसे ऐसा हुआ नहीं था, ऐसा हुआ नहीं था। अच्छा ठीक है।
अच्छा, क्या आप इस बात से मुत्तफ़िक़ हैं कि माद्दा खुद को वजूद बख्श सकता है?
नहीं।
तो फिर हम यहाँ क्या कर रहे हैं, कैसे आए? तो आपने हमें ये बात बताई, हमने वो ले लिया, ठीक है।
हम्म।
अब हमें ये बताएं कि भाई हम फिर माद्दा अपने आप को वजूद कैसे बख्शता है, कैसे अपने आप को कैसे एग्जिस्ट करता है खुद ब खुद, ये मुझे बता दीजिए।
मुझे मुझे ये बताइए, मुझे साइंस के पास इस वाई का जवाब नहीं है। मैं वाजिदी साहब आपसे ऑनेस्टली एग्जाम, हम कोई साइंटिस्ट ये नहीं कहता कि हमें बिग बैंग के कॉज का पता है, हमें बिग बैंग के कॉज का नहीं पता है।
यानी दावा करते हैं बिग बैंग का, लेकिन नहीं पता कि कैसे हुआ।
आप आ, आप हमें ये नहीं पता कि उसका उसका मुहर्रिक कैसे।
तो जब हम ये कहें कि आदम मौजूद थे तो और ये कहें कि हमें नहीं पता कैसे पता, तो हमारे ऊपर एतराज़ हो जाता है। कर रहे होते हैं इम्तिहान।
इंसान की तख्लीक का मकसद क्या है, जिसका नतीजा उसे पहले ही पता है।
बिल्कुल
<laughs> तो ये कैसा इम्तिहान हुआ?
मुझे पता है अपने स्टूडेंट का नतीजा, मुझे मालूम है इनमें कौन फेल होगा कौन पास होगा, जबकि मेरे पास लिमिटेड नॉलेज है।
हम्म हम्म, ठीक है, चलें फिर।
आपको नहीं समझ में, अब मैं समझाता हूँ आपको, समझना चाहेंगे?
मेरा ख्याल है कि आज की गुफ्तगू जो है फिर मसला तकदीर पर दोबारा कर लेंगे।
समझना चाहेंगे इस चीज़ को? चले ठीक।
चलें ठीक है। मेरा नाम Awais Iqbal है और मैंने तकरीबन पिछले पंद्रह साल पाकिस्तान के मीडिया में जॉब की है। मैं दुनिया के तमाम मज़ाहिब को मैन मेड समझता हूँ, चाहे उसके अंदर हिंदुइज़्म हो, इस्लाम हो, <clears throat> Christianity हो, जूडाइज़्म हो, बुद्धिज़्म हो। एक एथीस्ट के नज़दीक दुनिया के तमाम मज़ाहिब जो होते हैं वो मैन मेड होते हैं।
आपके पास खुदा की, चूंकि मौजू खुदा का वजूद है, अभी हम मजहबी खुदा के ईसाई वाला वर्जन है कि इस्लाम वाला वर्जन है, उस पर तो बात ही नहीं कर रहे हैं।
जी जी, हमारे पास किसी भी हमारे पास किसी भी कायनात के क्रिएटर का कोई भी एविडेंस नहीं है, नहीं है।
हम ये बात कर रहे हैं, कंक्लूसिव एविडेंस आपके पास नहीं है। आपको नहीं लगता कि the absence of evidence is not the evidence of absence?
आप you are absolutely right and you are using Carl Sagan's phrase which he used for extraterrestrial beings, जो उसने एलियंस के लिए इस्तेमाल किया था कि absence of evidence is not evidence of absence.
हम्म
हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है कि ऐसा कोई भी जो क्रिएटर है वो इस टाइम और स्पेस के फैब्रिक से बियॉन्ड एग्जिस्ट करता है और उसने अदम से इस कायनात को वो वजूद में लेकर आया है।
ये डिफरेंट स्टोरी है। हम्म हम्म
हमारे पास ऐसा कोई एविडेंस नहीं है। ये दावा आप लोगों ने किया है कि इस कायनात का कोई खुद,
आपके नज़दीक ट्रूथ तक, किसी भी चीज़ के ट्रूथ तक पहुंचने का आखिर कोई तो तरीका होगा ना। आप डिनाइल में तो नहीं रह सकते कि मैं तो सच्चाई को जानता ही नहीं हूं।
मेरे मुझे नहीं लगता। अगर आपके पास सॉलिड दलील है तो वो सॉलिड दलील कोई भी हो सकती है।
नहीं, अगर आप हाँ,
आप मुझे बताइए कि इस कायनात का एक खुदा है, इस इस सर प्लीज़, इस कायनात का एक खुदा है, ये दावा रिलीजन ने किया है, आपने किया है, मैंने नहीं किया है, हमें नहीं, इससे पहले हमें नहीं पता था।
खाने की मिसाल ले लेते हैं, अगर आप मसलन जी जी हम्म जी ठीक
इस अब आप इस दावे को किसी भी ऐसी दलील से साबित कर दें जो मुझे समझ आ जाए, जो हमारे ऑडियंस को समझ आ जाए।
ठीक, ये कॉलिंस डिक्शनरी है, इसकी इसमें जो बर्डन टू प्रूव अगर आप डालेंगे, इसमें जो एंट्री है वो ये लॉ में, a claimant is someone who asks to be given something which they think they are entitled to.
हम्म
ठीक है, सिंपल सी बात है। आप मुद्दई अगर हैं, यानी मिसाल के तौर पर आप, मैं अपने मकान में रह रहा हूँ और आप आकर ये दावा करें कि यासिर साहब ये मकान मेरा है, ठीक है, तो मुद्दई आप होंगे, मैं मुद्दा मुद्दाले होऊंगा।
ऑब्वियसली बात है, तो बर्डन टू प्रूफ आपके ऊपर होगा।
तो आप बर्डन ऑफ प्रूफ लेने को तैयार नहीं हैं।
सुन लीजिए, मैं मैं मुद्दई, आप मुद्दई होंगे और मैं मुद्दा अलैह होऊंगा। मेरा काम दलील देना नहीं होगा, आपका काम दलील देना होगा।
हम्म।
क्यों? इसलिए कि मैं उस मकान में रहता आ रहा हूं। ये इंसानियत शुरू से किसी मरकजी खुदा में बिलीव करती आ रही है। यही वजह है, यही वजह है कि आप अगर किसी भी किताब को उठाएं फिलोसफी की, तो उसमें जो नम, जो नॉन एथिस्ट है हिस्ट्री का, वो 500 600 बीसी था वो, और इसका नाम डेमोक्रेट डेमोक्रेटिस।
ये आपको किसने बताया? क्योंकि राइटिंग जो है राइटिंग जो है राइटिंग जो है 4000 बीसी से स्टार्ट हुई है ना, उससे पहले हमारे पास राइटिंग नहीं थी।
इसके अलावा आपके पास कौन सा तरीका है पहचानने का? इस ठीक, तो आपने कैसे पहचाना?
हमने राइटिंग
चलिए मैंने थोड़ी देर के लिए मान लिया कि एवोल्यूशन हुआ है। अब आपने ये उसके बाद ये मफरूज़ा, इसलिए मैंने गढ़ने का लफ्ज़ बोला, ये मफरूज़ा गढ़ा चूँकि एवोल्यूशन हुआ है और इंसान जो है वो यहाँ तक पहुँचा, तो उसने शुरू में खुदा के वजूद का इदराक कर लिया होगा, ये मुमकिन नहीं है, यकीनन किसी ने उसको बताया होगा। लिहाजा जो इस्टेब्लिश और बाय डिफ़ॉल्ट इंसान की जो पोजीशन है वो एथीज़म है। ये मफरूज़ा नहीं तो और क्या है?
नहीं नहीं, इसलिए बाय हम्म।
जबकि जबकि अगर हम एंथ्रोपोलॉजी पढ़ें, होल्ड ऑन, जबकि हम एंथ्रोपोलॉजी पढ़ें या इसी तरीके से जो इस वक्त सिविलाइजेशन है, एंशिएंट सिविलाइजेशन है, आप ग्रीक सिविलाइजेशन में चले जाएँ, आप इजिप्शियन सिविलाइजेशन में चले जाएँ, आप इंडियन सिविलाइजेशन में चले जाएँ, या उससे पहले जो टर्की में इस वक्त सबसे कदीम सिविलाइजेशन के आसार मिले, हर जगह इन तमाम जगहों पर एक मरकजी खुदा का तसव्वुर पाया जाता है।
हम तो न्यूट्रल पोजीशन पर थे, हम तो न्यूट्रल हम हम तो न्यूट्रल पोजीशन पर थे कि जनाब हम नहीं जानते।
यही तो मैं कह रहा हूं, आपने तो मेरी बात की तस्दीक कर दी,
अब अब आप मुझे हम हम मुझे सिर्फ इतना बता दें, एक लाख साल पहले प्लैनेट अर्थ के ऊपर इंसान रहते थे?
आपने आपने मेरी बात की तस्दीक कर दी कि ये डिफॉल्ट पोजीशन। जी, I don't know, no I don't know,
You don't know? आप कभी शिकागो के फील्ड म्यूजियम में गए?
गया हूंगा लेकिन I don't know.
नहीं, आपको आपको पता है कि जो एनाटॉमिकली मॉडर्न ह्यूमंस हैं वो इस प्लैनेट अर्थ के ऊपर ढाई लाख साल से नहीं नहीं, मैं मैं सिर्फ आपकी मैं अंडरस्टैंडिंग की बात कर रहा हूँ कि आपके नज़दीक अच्छा अब चले मुझे मुझे नहीं पता होगी।
जी, क्या हम इर्तिका पर बहस कर रहे हैं? ओके ठीक है, जिस तरह बहुत सारी चीजें आपको नहीं पता, हाँ मुझे भी नहीं पता।
वाजिदी साहब, इंसान इस प्लैनेट अर्थ के ऊपर कब से है?
हम्म अल्लाह आलम।
आपको हज़रत आदम का नहीं पता?
नहीं, हज़रत आदम का पता है, लेकिन ये नहीं पता कि वो कब आए थे, ये हमें बताया नहीं गया।
अच्छा, इसका मतलब ये है कि जो तारीख़ इब्ने कसीर है उसके अंदर ये लिखा गया है कि जहाँ तक मैंने पढ़ा है, correct me if I am wrong, आप आलिम हैं तो पहले मुझे सुन तो लेना सर, अगर क्योंकि एग्जैक्टली ठीक है।
हम्म जी, यस you are wrong. जी नहीं, मुझे मालूम है आप क्या कहना चाह रहे हैं, I know.
आपके नज़दीक हज़रत आदम जो हैं वो इस प्लैनेट अर्थ पर कब थे?
जी, I don't know.
आपको नहीं पता। इवन आपके पास
वो एक लाख साल पहले भी हो सकते हैं,
हाँ सही है, लेकिन बहुत सारे
वो दो लाख साल भी हो, पहले भी हो सकते हैं, चूंकि इसका इसमें रिलीजन का कोई लेना दे, देना नहीं है। रिलीजन का ताल्लुक है जी, तो रिलीजन ये हिस्ट्री से ताल्लुक करती है, रिलीजन से नहीं।
नहीं है ना सर, वो पहले मुसलमान थे, वो अल्लाह ताला के नबी थे, ठीक है ना। आप आप आपके पास
भाई आप ये बताइए कि अगर अल्लाह के नबी थे तो क्या हर अल्लाह के नबी का नाम हमें मालूम होना ज़रूरी है? एक लाख के करीब से ज़ायद जो है अंबिया हैं, कुरान में एक लाख से ज़ायद अंबिया का नाम है? नहीं है, बल्कि अक्सर अंबिया का नाम हमें नहीं पता है।
हम्म अच्छा, आपको
इसलिए कि हमारी हिदायत का जो डिपेंड डिपेंड करता है इस पर नहीं करता कि हज़रत आदम कब थे, इस पर डिपेंड करता है कि हज़रत आदम मुसलमान थे और उस पर हम तस्लीम करते हैं। फिर हम एवोल्यूशन के ऊपर जा रहे हैं, ये एवोल्यूशन ही का सवाल है, ये एवोल्यूशन ही का एवोल्यूशन ही का सवाल है।
नहीं नहीं नहीं, एवोल्यूशन पे नहीं जा रहे, मैं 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 नहीं, एवोल्यूशन का सवाल नहीं है। चलें, अगर आप अव्वल बशर थे, उनसे पहले कोई इंसान नहीं था।
वो अव्वल बशर थे, बिल्कुल, अल्लाह आलम।
I don't know.
अल्लाह आलम। ठीक है, आप कब थे वो? ये भी नहीं पता।
वो जब भी होंगे, अभी तो बताया मैंने आपको, वो I don't know.
कहाँ थे वो? आपको ये भी नहीं पता। अच्छा अच्छा आपको ये पता है कि हज़रत आदम के कितने अरसे के बाद आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम लेकर आए?
अगर मुझे ये पता चल जाए तो मैं ये ना बता दूं आपको कि हज़रत आदम कब थे।
तो इसका मतलब ये है इसका मतलब ये है कि जो डिवाइन गाइडेंस आपके पास है, जो कुरान मजीद आपके पास जिब्राइल लेकर आया, आ, उसने भी आपको ये नहीं बताया।
<laughs> इसलिए कि ये इंफॉर्मेशन इरेलीवेंट है,
इर्रेलेवेंट है, वो हमारे नज़दीक रेलेवेंट है क्योंकि
क्योंकि आपका मौजू रिलीजन नहीं है, आपका मौजू हिस्ट्री है।
मैं ठीक है, मुझे मुझे क्योंकि आपने आपने एक रिलीजियस गॉड को
मेरा मौजू रिलीजन है। रिलीजन का जो सुन लीजिए, रिलीजन की जो बुनियाद होती है वो हिदायत है इंसान की, और हिदायत का ताल्लुक इससे नहीं है कि आदम कब थे और कब नहीं थे।
ठीक है। अच्छा मुझे ये बताइए कि अगर अल्लाह ताला या इस कायनात को अदम से वजूद में लेकर आए थे तो टाइम और स्पेस को क्रिएट उन्होंने किया, उससे पहले वो टाइम और स्पेस के अंदर एग्जिस्ट ही नहीं करते थे।
ठीक,
तो जो चीज़ टाइम और स्पेस के फैब्रिक में एग्जिस्ट ही नहीं करती है, साइंस के नज़दीक वो एग्जिस्ट ही नहीं करती है।
हम्म,
जो चीज़ टाइम और स्पेस अगर क्रिएटर अदम से वजूद में लेकर आया तो वो ख़ुद अदम में कैसे एग्जिस्ट करता था? और इस यूनिवर्स को बनाने का रॉ मटेरियल जो कि हमारे पास पचहत्तर फ़ीसद हाइड्रोजन है, ये यूनिवर्स जो है, इस कायनात को बनाने का रॉ मटेरियल वो क्रिएटर कहाँ से लेकर आया लेकर आया?
ठीक। आपके दो, आपने दो सवाल किए कि वो आदम में कैसे एग्जिस्ट करता था। वो आदम उसके लिए नहीं था, वो आदम मेरे और आपके लिए था। उसके उसका तो वजूद ही वजूद था। पॉइंट नंबर वन।
नहीं, उसका वजूद
अब मैं जवाब दे दूं आपको, जवाब दे दूं। नंबर दो, आपने कहा कि रॉ मटेरियल कहाँ से लेकर आया। अगर उसको रॉ मटेरियल कहीं से लाना हो तो फिर वो क्रिएटर किसी किस काम का? क्रिएटर कहते ही उसको है जो हर चीज़ को बनाए, जो रॉ मटेरियल को भी बनाए और जो ट्रांसफॉर्म भी करे एक चीज़ से दूसरी चीज़ में। क्रिएटर वो है। अगर आप इस्लाम का या किसी भी मजहब का बुनियादी मुकदमा नहीं समझते तो फिर आप ये कैसे डिबेट कर सकते हैं? आप ये कह रहे हैं कि रॉ मटेरियल कैसा है, क्या रॉ मटेरियल क्रिएट नहीं हो सकता? बिल्कुल हो सकता है। अगर क्रिएटर को हम ऑल पावरफुल मान रहे हैं तो हम ये भी मान रहे हैं कि वो रॉ क्रिएट वो रॉ मटेरियल भी क्रिएट कर सकता है। बात ये नहीं है, बात ये है कि अगर आप उसको स्पेस में और टाइम में मानते हैं, मसलन कोई भी क्रिएटर है, उसको आपने स्पेसलेस नहीं माना, उसको आपने टाइमलेस नहीं माना, बल्कि उसी टाइम और स्पेस में माना जिसमें ये कायनात वजूद में आई है, तो क्या आप ये कह रहे हैं कि कायनात खुद से खुद वजूद में आ गई? वो एक अलग मसला है, वो आप वो आप टॉन्ट करते हैं, कोई मसला नहीं है।
ठीक है, वो हमारा मसला है, वो हमारा। अच्छा मुझे ये बताएं, coming back to the point, कि आपके नज़दीक टाइम और स्पेस जो हैं वो क्रिएट हुए हैं, राइट सर?
जी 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 हाँ
टाइम और स्पेस एक क्रिएटर ने क्रिएट किए हैं, और वो टाइम और स्पेस का जो क्रिएटर है वो उससे पहले जिस अदम में था वो मेरे नज़ वो कहाँ?
जी। वो आदम में नहीं था, यही तो आपका सवाल गलत है।
अच्छा वो यही तो मैं कह रहा हूँ ना सर कि मुझे समझा दें कि टाइम और स्पेस की क्रिएशन से पहले खुदा जो था वो किस टाइम और स्पेस में एग्जिस्ट करता था, क्योंकि टाइम और स्पेस के बगैर कोई चीज़ एग्जिस्ट कर नहीं सकती।
जी जी, वो कहाँ था? अच्छा, आप आप अपने सवाल में जो फैलेसी है वो समझ पा रहे हैं?
नहीं नहीं सर, मुझे यही समझाइए आप।
आप ये कह रहे हैं कि टाइम से पहले खुदा किस टाइम में था?
नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि खुदा जो था वो इस टाइम स्पेस फैब्रिक से पहले किस ज़मानो मकान में था, किस ज...
किस टाइम में था? टाइम से पहले किस टाइम में था? इसका जवाब मैं आपको एक मिसाल से देता हूं। हालांकि आपके सवाल के अंदर जो फैलेसी है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं।
जी हम्म
मान लीजिए मैं इस कंप्यूटर का बनाने वाला हूं, तो क्या मैं इस कंप्यूटर के अंदर रहूंगा या बाहर रहूंगा?
सर असल में ये जो कंप्यूटर है ना, ये टाइम और स्पेस फैब्रिक के अंदर एग्जिस्ट करता है।
जी जी, लेकिन इसके बावजूद, और मैं भी करता हूं, और मैं भी करता हूं, नहीं मासूम वाली मिसाल नहीं, मैं भी करता हूं, या आप जैसे ये ये मासूम लोगों को समझाने के लिए भाई।
तो आपने आपने बड़ी मास बड़ी नहीं, ये बहुत मासूम मिसाल है सर, ये this is ये सर हम हम बहुत ही मासूम हैं, हम बहुत
अब आप ये देखें, अब अब सुन लीजिए, देखिए आप मुझे बोलने नहीं दे रहे, मैं अपनी बात मुकम्मल कर लूं कि जब हम दोनों टाइम और स्पेस के अंदर एग्जिस्ट करते हैं उसके फैब्रिक में, और मैं इस चीज़ को बनाने के बावजूद इसके बाहर हूं, तो जो इस पूरे फैब्रिक को बनाने वाला है उस फैब्रिक में कैसे होगा? चूंकि आपने क्रिएटर को अपने जैसा समझा कि जैसे आप टाइम और स्पेस की फैब्रिक में है तो क्रिएटर भी किसी ना किसी टाइम स्पेस की फैब्रिक में होगा। यही फॉल्स इक्विवेलेंस है, इसी को अरबी में क़ियासुल गाइब अल शाहिद कहा जाता है।
सर इसलिए इसलिए ये कैसे ठीक टाइम और स्पेस क्रिएट किए गए हैं, उससे पहले आप ये कह रहे हैं कि खुदा भी किसी टाइम और स्पेस में था, फिर
तो ये और यही चीज़ बुनियादी तौर पर गलत है। जी नहीं, वो आज भी नहीं है, वो तो लाजमान और लामकान है, वो ला, वो ला, लाजमान और लामकान है, ये लाजमान और लामकान है।
यानी वो नहीं है। ये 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 खसूसियात ना होने की होती हैं सर।
जी नहीं, ये ये इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये जो खसूसियात न होने की होती हैं, ये मादी चीज़ के न होने की खसूसियात होती हैं। हम खुदा को मादी ही नहीं मानते, बिल्कुल नहीं है।
अच्छा, वो मादी नहीं है, फिर भी वो वो फिर भी वो फिर भी फिर, फिर वो
अगर वो मादी होता तो वो किसी न किसी ज़मान और मकान में होता, वो मादे का क्रिएटर है। चूंकि अगर वो मादी होगा, अब मैं आपको बताता हूँ क्यों नहीं है।
हम्म
अगर वो मादी होगा तो उसका भी कोई ना कोई क्रिएटर होगा, और अगर उसका भी वो भी मादी होगा और उसका भी कोई ना कोई क्रिएटर होगा।
हम्म हम्म
इसी को आप कहते हैं इन्फिनिट रिग्रेस। तो क्या आप इन्फिनिट रिग्रेस को फैलेसी नहीं मानते?
जी बिल्कुल मान। तो इसका मतलब ये है कि उसने वो किसी टाइम और स्पेस में रहता तो था।
बात यही है ना कि आप उस साइंटिज्म से नहीं निकल पा रहे हैं। इसी को मैं साइंटिज्म कहता हूँ।
अच्छा।
आप चाहे इसको तस्लीम करें या ना करें, मैं नहीं, सारी दुनिया कहती है साइंटिज्म।
हम्म हम्म यानी आप आप मुझे
हम साइंटिज्म, हम हम साइंटिस्टिक बिलीव नहीं रखते हैं, साइंटिफिक हम थ्योरीज मान लेते हैं ना।
ठीक है, ये आपका ईमान है। आप कैसे हुए सर?
आपके अंदर शऊर नहीं है
तो जो शऊर है वो माद्दे का मज़हर है।
मादिक।
Consciousness is the reflection of mind which is which is which is physical.
आप ये कह रहे हैं कि शऊर और शऊर और ब्रेन दोनों एक चीज है।
नहीं, एक चीज़ नहीं है।
ओके, क्या है वो शऊर, क्या चीज है?
ब्रेन एक फिजिकल एक फिजिकल चीज़ है और ब्रेन के अंदर जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी है, जो उसकी मैनिफेस्टेशन है, वो कॉन्शियसनेस है।
हम्म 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 ठीक है।
सर इधर उधर की बातें करने से
नहीं, ये इधर उधर की नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हम मादे और गैर मादे की बात कर रहे हैं तो शऊर के ऊपर तो बात होगी, क्योंकि शऊर एग्जिस्ट करता है और गैर मादी है। आप मुझे बता दीजिए कि शऊर एग्जिस्ट नहीं करता,
क्या जिस तरह वाजिदी साहब कहेंगे कि क्रिएटर है और हम नहीं मान सकते, उसी तरह अगर डॉक्टर पीटर फैनविक ये कहेंगे कि कॉन्शियसनेस ब्रेन से बाहर एग्जिस्ट करती है, है।
आप नहीं मानेंगे। तो सवाल है कि जब आप ये कहेंगे कि यहां एग्जिस्ट करती है तो आपने फौरन ब्रेन या शऊर को मादी मान लिया, वो तो खुद ही कह रहे हैं वो गैर मादी है। तो आप कहां का सवाल कर ही नहीं सकते, चूंकि कहां का सवाल गैर मादी चीज के लिए नहीं किया जाता, को नहीं मानते हैं।
हम्म
तो फिर ये सवाल कि खुदा ने कायनात को कैसे बनाया इर्रेलेवेंट हो जाता है।
इसलिए इर्रेलेवेंट नहीं होता क्योंकि अगर आप मुझे ये समझा दें, वाजिदी
क्योंकि अगर खुदा ये कहे कि मैंने इस तरह बनाया कि मैंने कहा कुन और कायनात बन गई, आप ये कहेंगे मैं तो नहीं मानता, क्योंकि मुझे तो साइंटिफिक, हाँ ये सवाल आपने गामदी से किया था, यही सवाल आपने गामदी से किया था, ये यही यही सवाल आपने गामदी साहब से किया था।
अरबी में कहा था, अरबी में अर, नहीं नहीं अरबी में कहा था, कुन कुन कह के बन गया, ये ये ऐसे ये ये लैपटॉप कुन कह के बन गया।
अब मैं जवाब देता हूं उसका। गामदी साहब ने गामदी साहब ने आपको जवाब नहीं दिया होगा, लेकिन मैं देता हूं आपको जवाब कि जब हम ये कहते हैं कि खुदा ने कुन कहा, तो अब आप ये सवाल कहें कि अच्छा अरबी में कहा था या संस्कृत में कहा था।
हम्म
सवाल ये है कि किसी भी चीज़ को कहने के लिए क्या आपको ये जानना ज़रूरी है कि किस ज़बान में कहा था?
हम्म।
मैं ये कहूँ मैं ये कहूँ मैं ये कहूँ होल्ड ऑन, मैं ये कहूँ कि इमरुल कैस ने या शेक्सपियर ने या इकबाल ने ये बात कही है।
जी जी बिल्कुल ज़रूरी है क्योंकि ये कहानी है ना।
अब आप फ़ौरन ही पूछें अच्छा किस ज़बान में कही है? किसी ना किसी ज़बान में, किसी ना किसी ज़बान में कही होगी, किसी ना किसी ज़बान में कही होगी।
हम्म ज़ाहिर हम बताएंगे। किस ज़बान में? तेरह अरब अस्सी करोड़ साल पहले लैंग्वेजेस लैंग्वेजेस तो पचहत्तर हज़ार साल पहले इवॉल्व हुई हैं।
लेकिन हमारे लेकिन हमें खुदा ने हमें होल्ड ऑन होल्ड ऑन हमें जब खुदा बताएगा ना, हमें जब खुदा बताएगा तो वो उस ज़बान में बताएगा कि जिस ज़बान को हम समझते होंगे, वो उस उस ज़बान में नहीं बताएगा।
हम्म
अब मिसाल के तौर पर कुरान में जो है पाइथन लैंग्वेज नहीं लिखी होगी, या उसके अंदर जो है कोई यानी IT की लैंग्वेज नहीं लिखी होगी कि इस ज़बान में कहा था।
हम्म।
कुरान में वो ज़बान लिखी होगी जो इंसान जो इंसान जो इंसान समझता है।
यानी आप आप अच्छा चलें चलें ठीक है आपको बिल्कुल ठीक है। मैं आपकी ये बात मैं आपकी मैं मैं आपकी ये मैं आपकी ये बात आर्ग्यूमेंट के तौर पर तस्लीम करता हूँ।
तो मुझे यकीन है कि गामदी साहब ने ये जवाब आपको नहीं दिया होगा। मिसाल के तौर पर मेरा और आपके वजूद की बुनियाद ये है कि हमारा कोई ना कोई डायमेंशन हो। सारी दुनिया इसको तस्लीम करती है कि हमारा कोई लेंथ, विड्थ और डेप्थ होना चाहिए, तभी हम वजूद वजूद अपना रखेंगे। तो अगर ये बात है, ऑब्जेक्टिवली सारे इसको तस्लीम करते हैं, ये बुनियाद है हमारे वजूद की।
हम्म।
अगर खुदा के वजूद की यही बुनियाद होती ना, तो ऑब्जेक्टिवली सारे इसी को मान रहे होते, जबकि इसको नहीं मानते। नहीं है।
वाजदी साहब आगे चलते हैं।
आप, मैं आगे चलना चाह रहा हूँ, आप मुझसे वो सवाल करें कि जिसके ऊपर हमारे मजहब का या हमारे हमारा जो तसव्वुर खुदा है वो खड़ा हुआ है, आप उसको चैलेंज करें ना।
हाँ। मैं ठीक है मैं वही कर रहा
आप उसको ना चैलेंज करके वो चीज़ें चैलेंज कर रहे हैं कि जो इरेलीवेंट है।
चलें ले के नहीं मैं इस सवाल को साइड पे रख देता हूँ ना क्योंकि मुझे आगे जाने का शौक है।
नहीं, साइड पे क्यों, इसका जवाब दीजिए।
मुझे क्या कहते हैं बाकायदा
तो यानी जहां सवाल नहीं है तो उसको साइड पे चल भाई आगे।
नहीं नहीं
क्या हमने खुदा के वजूद को तस्लीम कर लिया?
नहीं कर लिया ना क्योंकि जब आप जब आप जब आप जब जब ठीक है।
नहीं किया, ठीक है। तो अब मैं आपको चंद दलाइल तो दे दूं, मैंने तो अभी दलील ही नहीं, कोई भी दलील मेरी अभी तक के खुदा के वजूद के ताल्लुक से नहीं आई है, ठीक है।
हम्म।
आपकी स्क्रीन के ऊपर पहली दलील है, अगर आप उधर देख लें, argument from evil and good. इसके दो प्रेमिसेस हैं। If the universe has existed by itself, it would have either evil or good due to the lack of consciousness. B, the universe has evil and good both, therefore the universe has not existed by itself.
Who created evil?
God, of course.
So God is evil.
No, the creator of evil is not evil. यही तो यही तो फैलेसी है।
Okay hmm.
The performer of evil is evil, not the creator.
अच्छा इस इसका हम्म।
इसलिए कि मैं उसकी मिसाल दे देता हूँ, मैं मिसाल ये दे देता हूँ कि मसलन आप मेरे स्टूडेंट हो, ये मेरे सारे स्टूडेंट बैठे हुए हैं यहाँ पर। मैं इनको जब एग्जाम देता हूँ ना, तो इस एग्जाम के अंदर अगर मैं मल्टीपल चॉइस दूँ तो तीन जो ऑप्शंस होते हैं वो रॉन्ग होते हैं और एक सही होता है। अगर ये कहें कि यार ये कैसा उस्ताद है कि ये तीन उसने रॉन्ग दे दिए, इसको खुद कुछ नहीं पता है, वो मैंने इसलिए दिए हैं ताकि मैं इनकी नॉलेज को जांचूं। जब हमारा बुनियादी मजहबी मुकदमा ये है, और सिर्फ मेरा नहीं, तमाम ईसाइयों का, तमाम यहूदियों का, तमाम मुसलमानों का, सारे जितने भी अहले मज़ाहिब हैं जो मोनोथीस्टिक रिलीजन है, हम इस दुनिया के अंदर एक इम्तिहान के लिए हैं कि हम अपनी खुदा को पहचानें। अगर पहचान लेंगे तो जन्नत में जाएंगे और नहीं पहचानेंगे तो जहन्नम में जाएंगे। अगर हमारा बुनियादी मुकदमा ये है तो उस मुकदमे के सही होने के लिए ईवल का होना ज़रूरी है इस इस दुनिया में। और अगर अगर आप ये कहते हैं कि ये कायनात खुद से खुद वजूद में आ गई है या किसी मादे ने बता दिया, तो फिर क्या इस कायनात के अंदर ईवल पॉसिबल था? आपने मेरे इस सवाल का जवाब नहीं दिया।
नहीं नहीं, मुझे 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 आपने ये कहा, आपने आपने ये कहा, आपने ये कहा, आपने कहा कि आपने कहा कि ईवल का मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि ईवल का जो क्रिएटर है वो गॉड है।
मेरे सवाल का देखिए, मेरे सवाल का जवाब दें आप। आप अगर लेके जाएंगे मुझे तकदीर के मसले पर तो हम कभी भी इस सेशन को मुकम्मल नहीं कर पाएंगे, ये मैं कह रहा हूं। हमारा तो मुकदमा यही है, हम तो उसको खालिक शर भी मानते हैं, खालिक खैर भी मानते हैं, लेकिन कासिब sir ये यही यही बुनियादी गलती है।
So God is evil, so God is God is evil,
चूंकि अभी मैंने आपको एक मिसाल दी थी ना एग्जाम एग्जाम की, तो क्या मैं अब मैं आपके नज़दीक क्या मेरे या क्या मेरे जो स्टूडेंट्स हैं, होल्ड ऑन, क्या मेरे स्टूडेंट्स हक बजानिब होंगे कि वो ये कहें कि हमारे टीचर को कुछ नहीं पता, उसने तीन जो है गलत ऑप्शंस दे दिए?
God is evil. हम्म तो मुझे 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 ये मुझे, मुझे ये बताइए, मुझे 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 ये बताइएगा कि अल्लाह
तो खल्क शर बुरा नहीं है, कस्ब शर बुरा है।
हम्म के अंदर जो शर करने की सलाहियत पैदा करने वाला है वो शर वो शर नहीं है, ठीक है।
जी जी नहीं,
लेकिन अगर मैं उस शर को एग्जीक्यूट करता हूँ तो वो शर है।
एग्जीक्यूट कर देंगे बिल्कुल
अगर एक बंदा क्लाशनकोफ बनाता है तो वो शर नहीं है, लेकिन अगर बंदा क्लाशनकोफ से फायरिंग करता है तो वो शर है।
जी जी बिल्कुल नहीं, फायरिंग करता है और गलत जगह फायरिंग करता है तो शर है।
हम्म इसको रिलीजियस सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स कहते हैं ना।
और इसीलिए मैंने आपसे पहले ही कह दिया था, इसीलिए इसीलिए मैंने आपसे इसीलिए मैंने आपसे कह दिया था कि आप ट्रूथ को कैसे जान पाएंगे।
हम्म
तो आपने ये नहीं कहा, हालांकि आपको मालूम है कि ट्रूथ जानने का आपके पास एक ही पैमाना है और वो है साइंस, आप उसको नहीं कहना चाहते थे, ठीक है।
हम्म
कॉमन सेंस आपकी जबान से निकल गया तो आप कॉमन सेंस पे रहें। एक मिनट, होल्ड होल्ड होल्ड, मैं यहीं रुक जाइए।
कॉमन सेंस ये है, ये ये कॉमन सेंस है आपके नजदीक?
क्या कॉमन सेंस ये नहीं है कि एक मर्द एक औरत के पेट से निकलता है, तो इसका उल्टा क्यों नहीं हो सकता?
हम्म वाह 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 वाह। तो मुझे ये बताइए,
नहीं, इसमें मुझे बता दीजिए, अगर ये औरत की लिए इंफीरियरिटी है कि एक औरत आदम की पसली से बने, तो क्या ये मर्द के लिए इंफीरियरिटी नहीं है कि एक मर्द औरत के पेट से पैदा हो?
मुझे ये बताइएगा कि
महज इसलिए आप उसको इंफीरियरिटी नहीं मानते क्योंकि दुनिया इसी तरीके से चल रही है।
मुझे ये बताइएगा, आप आप आप
आपको वो चीज़ इसलिए आपको इस वो चीज़ इसलिए उस पर एतराज़ हो रहा है क्योंकि वो एक किताब के अंदर आ गया, मुकद्दस किताब में।
तो एग्जैक्टली वो एक मुकद्दस मुबैना, मुझे ये बता
तो तो अगर अगर हम अगर हम कॉमन सेंस की बात करें तो ये चीज़ बिल्कुल कॉमन सेंसिकल है कि एक औरत मर्द की पसली से पैदा हो सकती है जिस तरह एक मर्द औरत के पेट से पैदा हो सकता है।
कि आप अ, क्या कहते हैं मजहबी एस्पेक्ट से अपनी बीवी को अपनी बहन तस्लीम करते हैं?
नहीं, आपने हमारे ऊपर इल्जाम लगा कि अरे यहां से निकली तो उससे कैसे इंटरकोर्स कर लिया।
अच्छा, अगर जे, जेनेटिक, क्योंकि हम लोग सवाए फर्स्ट कजन्स के, हम लोग सवाए फर्स्ट कजन्स के, हम दुनिया की हर औरत से जो इख्तलात है उसको जायज़ समझते हैं।
हाँ जी, exactly this is our argument कि हमें हर वो चीज जो खुदा करता है उसका मालूम होना जरूरी नहीं है।
कोशिश करें, सोचने की कोशिश करें। हम्म
हमारा तो आर्ग्यूमेंट इस बात के ऊपर है कि हमारी नॉलेज लिमिटेड है, हमारी हिकमत लिमिटेड है और खुदा की नॉलेज अनलिमिटेड है, खुदा की हिकमत अनलिमिटेड है। तो जब उसकी नॉलेज हिकमत अनलिमिटेड है और हमारी नॉलेज लिमिटेड है तो हम उसकी अनलिमिटेड नॉलेज को अपनी लिमिटेड नॉलेज में कैसे या लिमिटेड जहन में कैसे समा सकते हैं?
अच्छा, तो जो एक चिंपैंजी की मादा है वो कैसे तख्लीक हुई?
I don't know. चूंकि चिंपैंजी के ऊपर ईमान लाना मेरे मेरे वर्ल्ड व्यू का हिस्सा नहीं है।
हाँ।
चिंपैंजी को मैं देख रहा हूं तो let's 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 not let's not go into that territory.
हाय हाय हाय। मुझे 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 ये बताइए, मुझे ये मुझे मुझे ये बताइए, आपका जो खुदा है, आप
हम खुदा के वजूद पर बात कर रहे हैं और एवोल्यूशन। और मैं आपको बता दूं, आप ये कह रहे हैं कि अच्छा ठीक है नहीं करती, मैं कहता हूं ये आपका साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट है, ये आपका आर्ग्यूमेंट साइंटिफिक है, ये जो आपने चिंपैंजी विम्पैंजी की मिसाल दी आपका आर्ग्यूमेंट साइंटिफिक है।
क्या मैं आपका सवाल नहीं समझा।
आपने जो अभी कहा ना कि उसका जो आदम का और हव्वा का जो भी आपने कहा कि अंदरूनी साख्त है और उसी तरीके से चिंपैंजी की अंदरूनी साख्त है, ये साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट है, ये साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट है।
नहीं है, नहीं है सेम। नहीं, सेम नहीं है। नहीं, मैं मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ये same same नहीं है।
Am I I am asking you, मैं मैं पूछ रहा हूँ आपका साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट है, साइंटिफिक है, साइंटिफिक है।
ये सिम ये सिंपल आर्ग्यूमेंट है, ये सिंपल आर्ग्यूमेंट है आपको समझाने के लिए।
आप क्यों नहीं, आप क्यों डर रहे हैं साइंस का नाम लेते हुए? वो तो आपकी मालिक और खालिक है। आप बताइए साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट है?
मुझे नहीं पता कि आपको साइंस से इतनी चिढ़ क्यों है और आप उसी science की बदौलत जो है लोगों तक अपना पैगाम पहुंचा रहे हैं।
नहीं, मुझे नहीं है। I am I am interested in it, I am interested in it. भाई मुझे साइंस से दिलचस्पी नहीं है, मैं साइंस साइंटिफिक डिवाइसेस इस्तेमाल कर रहा हूं।
ठीक है,
मैं आपसे पूछ रहा हूं कि ये साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट है, यस और नो?
जी जी जी।
यस, ठीक है। क्या आप समझते हैं कि साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट खुदा को प्रूव या डिस्प्रूव कर सकता है?
साइंटिफिक आर्ग्यूमेंट खुदा को प्रूव या डिसअप्रूव नहीं कर सकता है। वाह, और उसकी पसली से हव्वा पैदा हुई।
आप इस बात को तस्लीम कर रहे हैं, आप उस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि साइंस को हम खुदा को डिस्प्रूव करने के लिए नहीं इस्तेमाल कर सकते, तस्लीम कर रहे हैं ना?
मैं इस बात को तस्लीम कर रहा हूं, लेकिन साथ ही साथ मैं हम लोग हमारी पोजीशन जो है, हमारी जो पोजीशन नहीं, हम हम हमारी जो वाजिदी साहब जिस पोजीशन को एग्नोस्टिसिज्म कहते हैं, ठीक है, मुझे मैं अपने आप को एथीस्ट स्लैश एग्नोस्टिक कहता हूँ।
फिर साइंस को भी इस्तेमाल कर रहे हैं। That's that's very interesting. जी, आप एग्नोस्टिक नहीं हैं, आप तो एथिस्ट हैं। ये अभी नया इजाफा हुआ, मेरे लिए इंकिशाफ है, इसीलिए मैंने शुरू में पूछ पूछ लिया था आपसे कि सर आप एथिस्ट हैं।
नहीं नहीं नहीं, ये ये इजाफा नहीं हुआ। मैं बताता हूँ, मैं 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 बताता हूँ, मैं मैं मैं, मैं कंसिडर करेगा।
आपने कहा जी मैं तो खुल्लम खुल्ला एथिस्ट हूँ। आपने कहा कभी अगर हमारे पास सबूत आया, वो सबूत कैसा होगा?
हाँ,
साइंटिस्ट साइंटिफिक होगा ना?
एग्जैक्टली।
साइंस से तो आप प्रूव कर ही नहीं सकते। मैं अपने नाजरीन के लिए स्क्रीन के ऊपर ये जरूर दिखाना चाहूंगा, नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस का इक्तिबास है, आप भी देख सकते हैं। Science does not doesn't have the process to prove or disprove the existence of God. Science studies and attempts to explain only the natural world, while God in most religion is supernatural. तो आप आप आपने सुन लीजिए, आपने अभी थोड़ी देर पहले ये कहा कि मैं मजहबी खुदा को साइंस के जरिए डिस्प्रूव कर सकता हूं, आपने अभी बोला, और अभी मैंने नेशनल एकेडमी ऑफ साइंस का इक्तिबास दिखा दिया इन मोस्ट रिलीजन, इसका मतलब कि आप रिलीजियस खुदा को भी साइंस के जरिए डिस्प्रूव नहीं कर सकते।
मैं रिलीजियस मैं रिलीजियस पैराडाइम के मैं रिलीजियस पैराडाइम के बाहर। हम्म, जी हाँ।
तो आप किस दलील का इंतजार कर रहे हैं कि हम खुदा को माने?
मुझे मुझे
एक तरफ आप ये कहते हैं कि जी हम साइंस की बुनियाद पर गॉड को एग्जिस्ट मान ही नहीं सकते, चलो ठीक है हमने मान लिया। जब आपको हम इक्तिबास दिखाते हैं तो आप उसको डिस्प्रूव कर देते हैं। आप ये कह देते हैं कि नहीं इस इक्तिबास को रद्दी की टोकरी में डाल दिया जाए।
मुझे मुझे ये बताइए कि आप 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 आप
तो भाई वो कौन सी साइंस है कि जिसको हम माने? क्या क्या सिर्फ दुनिया के अंदर Awais Iqbal साहब की साइंस चलेगी अब? क्या हम पाकिस्तान और इंडिया और अमेरिका के स्कूलों और कॉलेजों से साइंस हटाकर Awais Iqbal साहब का निसाब चला दें?
यार खुदा का खौफ करें, आप 21वीं मैं मैं इस इंसान को और चिंपैंजी को और ज़राफ़े को, तमाम इस ज़मीन पर मौजूद जानदारों को आपके अल्लाह ताला ने मिट्टी का पुतला बनाकर बनाया है।
खुदा तो आपके नजदीक मौजूद नहीं, किस खुदा का खौफ करूं?
तो ये आज 21वीं सदी में आप ये पढ़ा, अभी आपने कहा, अभी आपने कहा कि उनको भी ऐसे ही बनाया जिस तरह से आदम और हव्वा को बनाया।
हमने ये दावा नहीं किया, नहीं ऐसे नहीं। मैंने ये कहा कि उनको अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जिस तरीके से अपने हुक्म के ज़रिए वजूद बख्शा है, ऐसे ही तमाम कायनात को और उसके अंदर तमाम जानदार हैं उनको भी वजूद बख्शा है।
हम्म,
मेरा यह दावा या किसी भी मजहब का यह दावा हरगिज़ नहीं है कि जिस तरीके से आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बना था ऐसे ही चिंपैंजी कभी पुतला बना होगा और ऐसे ही जो है वो जो दूसरे भी हैवानात हैं उनका पुतला। हमारा ये दावा नहीं है, चूंकि ये मजहब की फील्ड नहीं है, ये साइंस की फील्ड है।
हम्म।
ये आप बताएंगे, ये आप बताएंगे।
तख्लीक हम्म।
हमारी फील्ड क्या है कि हिदायत किसके ऊपर डिपेंड करती है। हिदायत आदम के वजूद के तस्लीम करने पर डिपेंड करती है। ये मजहब बताएगा कि आदम मौजूद थे या नहीं थे, एंड that's it. Quran करीम तमाम रिलीजियस फिनोमिना को नहीं बताता है, कुछ रिलीजियस फिनोमिना को बताता है। मैं तो मैं मैं, मैं हैरत में हूँ कि आप दिन रात साइंस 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 करते हैं और इतना मोतबर इकतबास आपके सामने आ गया और उसमें यह लिखा हुआ है कि आप मजहब को साइंस की बुनियाद पर या मजहबी खुदा को जज कर ही नहीं सकते, फिर आपको साइंस चाहिए। तो ये जो कॉन्ट्रडिक्शन है आपके वर्ल्ड व्यू में, I don't I fail to understand कि भाई इसमें वाकई सिंसियरिटी कहीं है कहीं नहीं, या एक जिद है। मैं I am sorry कि मेरे अल्फाज आपको बुरे लग रहे होंगे, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ये एक तरह का यानी इसमें सिंसियरिटी नहीं बल्कि एक तरह के समझ लीजिए कि जिद है कि नहीं मुझे मानना नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए, मैं साइंस का सहारा लूँ, इधर जाऊँ उधर जाऊँ, लेकिन मानना नहीं है। तो ठीक है, वो एक अलग मसला है, वो आपका आपकी पर्सनल ओपिनियन है। एक दलील आ गई है, मैं अब आगे बढ़ना चाहता हूँ दूसरी दलील की तरफ। आप सवाल ये कि दूसरी दलील को क्यों नहीं सुनना चाह रहे?
क्योंकि आप मुझे पहली दलील के ऊपर मुतमईन नहीं कर पा रहे ठीक है, लेकिन मेरा मसला सिर्फ सिर्फ ये है, ठीक है, मुझे सिर्फ ये बताइए, मुझे सिर्फ ये बताइए कि अल्लाह ताला ने अगर इंसान को स्पेशल क्रिएशन के ज़रिए क्रिएट किया है, ठीक है, स्पेशली क्रिएट किया है, ठीक है, और उसके बाद बाकायदा उससे सजदा, वो सारी फरिश्तों को उससे सजदा भी करवाया है और उसकी पसली से हवा को पैदा भी किया है, तो बकिया जो लाइफ फॉर्म्स हैं वो क्या स्पेशली क्रिएट हुई हैं या इवॉल्व हुई हैं?
कोई बात नहीं, मुतमईन करना मेरा काम नहीं है ना मेरा भाई, मुतमईन करना मेरा काम नहीं है। जी, इसलिए कि वो मुकल्लफ नहीं है, मुकल्लफ सिर्फ इंसान है। तो इंसान की तख्लीक को आप ये कह सकते हैं कि ये स्पेशल है, लेकिन बकिया जो लाइफ है वो मुकल्लफ नहीं है, वो किसी भी तरीके से तख्लीक हो।
हम्म।
एक साल आ गया था, यानी साल में वजूद में आ गया था जब कायनात बन रही थी, साल वजूद में आ गया था जब कायनात बन रही थी।
उसमें उसमें क्या क्या सर वो एक फ़र्जी हाइपोथेटिकल ईयर है। जी हाँ।
हाइपोथेटिकल है ना, ये भी हाइपोथेटिकल है, ये भी इस्तिआरा है, ये भी इस्तिआरा है।
अच्छा ये सही अच्छा ये सही मुस्लिम की जो हदीस है ये इस्तिआरा है।
तो आपके यहाँ साइंस में, साइंस में जो इतनी रियलिस्टिक है उसमें इस्तिआरा अलाउड है, और जो चीजें कुरान और सुन्नत में है, आप ही तो कह रहे हैं, अभी तो आपने कहा कि हाइपोथेटिकल है,
सही मुस्लिम की जो हदीस है वो इस्तिआरा है। साइंस में इस्तिआरा अलाउड है क्या? वो वो मॉडल समझाने के लिए है।
मॉडल समझाने के लिए, ये भी समझाने के लिए, ये भी समझाने के लिए कोई ज़रूरी नहीं है, ये सिर्फ समझाने के लिए है।
हाँ अच्छा ये वैसे ऐसा हुआ नहीं था, ऐसा हुआ नहीं था। अच्छा ठीक है
से कि चूंकि सबका डायमेंशन एक है, सब एक ही डायमेंशन में एग्जिस्ट करते हैं, नहीं मैं पूछ रहा हूँ, तो क्या वहां पर इन्फिनिट रिग्रेस जो है वो लागू नहीं हो सकता, राइट?
जी हाँ गलत कहा था। ओके, कहाँ पर?
अगर एक ही डायमेंशन में सारे डोमिनो एग्जिस्ट करें तो वहां पर इन्फिनिट रिग्रेस जो है वो सही नहीं होगा।
हम्म जी हाँ बिल्कुल।
अब ये आपने थोड़ा सा अपने तसव्वुर के अंदर मॉडिफिकेशन की है, क्योंकि पहले आपने कहा नहीं मादी वजूद के अंदर हम इन्फिनिट रिग्रेस के कायल हैं। अब जब मैंने एक मिसाल मादी वजूद की दे दी तो आपने फ़ौरन थोड़ा सा उसके अंदर मॉडिफिकेशन किया। अच्छा, क्या आप इस बात से मुत्तफिक हैं कि मादा खुद को वजूद बख्श सकता है?
नहीं।
तो फिर हम यहाँ क्या कर रहे हैं, कैसे आए? तो आपने हमें ये बात बताई, हमने वो ले लिया, ठीक है।
हम्म।
अब हमें ये बताएं कि भाई हम फिर मादा अपने आप को वजूद कैसे बख्शता है, कैसे अपने आप को कैसे एग्जिस्ट करता है खुद ब खुद, ये मुझे बता दीजिए।
मुझे मुझे ये बताइए, मुझे साइंस के पास इस वाई का जवाब नहीं है। मैं वाजिदी साहब आपसे ऑनेस्टली एग्जाम, हम कोई साइंटिस्ट ये नहीं कहता कि हमें बिग बैंग के कॉज का पता है, हमें बिग बैंग के कॉज का नहीं पता है।
यानी दावा करते हैं बिग बैंग का, लेकिन नहीं पता कि कैसे हुआ।
आप आ, आपने हमें ये नहीं पता कि उसका उसका मुहर्रिक कैसे।
तो जब हम ये कहें कि आदम मौजूद थे तो और ये कहें कि हमें नहीं पता कैसे पता, तो हमारे ऊपर एतराज़ हो जाता है।
जी हाँ।
अगर आप किसी चीज़ को देखेंगे तो मानेंगे, अगर नहीं देखेंगे तो नहीं मानेंगे।
जी हाँ, जाहिर है।
आपने अपने आप को देखा कभी?
जी, शीशे में देखा है।
वो आपकी बॉडी है, आपको ही है।
अच्छा, मुझ में और मेरी बॉडी में क्या फ़र्क है?
फ़र्क यह है कि आपका जो मुशाहिदा ज़ात है, जो आपका इनर सेल्फ है, वो बता दीजिए।
हम्म।
आपने शीशे में देखा हो, हम भी देख लें भाई अपना इनर सेल्फ कर रहे होते हैं इम्तिहान।
जी। इंसान की तख्लीक का मकसद क्या है, जिसका नतीजा उसे पहले ही पता है।
बिल्कुल
<laughs> तो ये कैसा इम्तिहान हुआ?
मुझे पता है अपने स्टूडेंट का नतीजा, मुझे मालूम है इनमें कौन फेल होगा कौन पास होगा, जबकि मेरे पास लिमिटेड नॉलेज है।
हम्म। हम्म, ठीक है, चलें फिर।
आपको नहीं समझ में, अब मैं समझाता हूँ आपको, समझना चाहेंगे?
मेरा ख्याल है कि आज की गुफ्तगू जो है फिर मसला तकदीर पर दोबारा कर लेंगे।
समझना चाहेंगे इस चीज़ को? चले।
चलें ठीक।